Hello future officers aspirants, क्या हाल है स्टूडेंट्स? होपफुली बढ़िया होंगे और तैयारियों में लगे होंगे अपने भविष्य के लिए। Because अगर आज आप एक रैंक होल्डर बन के एक अच्छी एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल की जॉब ले लेते हैं तो फ्यूचर तो छोड़िए, बहुत कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा। क्योंकि जब इतने बड़े लेवल पे आप जाके कार्य करेंगे देश सेवा में तो एक अलग एनर्जी रहती है हर टाइम आदमी के अंदर कि मुझे कुछ करना है, मुझे कुछ करना है देश के लिए। बट उसके पहले इतनी मेहनत कीजिए कि वहाँ तक पहुँचा जा सके। इतनी मेहनत करनी पड़ेगी हमें कि एटलीस्ट वहाँ तक पहुँचा जा सके। तो सबसे बड़ी बात यही है कि निरंतर प्रयास करते रहिए, निरंतर जुड़े रहिए, क्योंकि हम अब जो आपकी टॉप फाइव सीरीज़ है वो तो चल ही रही है साइमल्टेनियसली, बट हम आपके लिए एक नई पहल की है कि इसमें हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे आपके साथ डिस्कशन कर रहे हैं एग्जाम्स की। 2015 से सफ़र शुरू हुआ, 15-16 के एग्जाम हम कर चुके हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन उसके हम डिस्कस कर चुके हैं। अब 2017 का एग्जाम का पहला पार्ट है जो आज आप देख रहे हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिए, because ये कुछ एडवांस लेवल के मेथड्स हैं, क्वेश्चन हैं जो हम आपको बता रहे हैं। और यहाँ इनको ये why this question are so important, because in question से आपको ये पता चलेगा कि कौन से क्वेश्चन से 2023 के पेपर के क्वेश्चन आए थे। Because जब आप देखोगे ना, क्वेश्चंस को देखोगे, आपको ये नहीं लगेगा कि 2023 का पेपर कुछ अलग था। हाँ, वो अलग था पिछले पाँच छः सालों के जो डिफिकल्ट टॉपिक्स, डिफिकल्ट क्वेश्चंस थे, उन क्वेश्चंस को एक पेपर में डाल दिया गया। आप ये कह सकते हो, क्योंकि ये सीरीज उसी को दिखाने के लिए बराबर। तो चलिए, बट इसीलिए कि 2023 वाला काम 24 में दोबारा ना हो स्टूडेंट्स का, abhimanu IAS एक नई सीरीज चलाई है, नया बैच है जिसके फीचर्स है मेरे पास ये। अब जल्दी से मैं आपको बता दूं इस कोर्स में आपको क्या क्या मिल रहा है। देखिए, सबसे पहले टाइमिंग है इसकी, दिन में 3 से 4:30, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन आपके पास दोनों बैच अवेलेबल है। मतलब ऑनलाइन भी लगा सकते हैं आप, आप ऑफलाइन भी लगा सकते हैं, ठीक है जी। ये 4 डेज अ वीक है, आपके पास टोटल लेक्चर मिलेंगे आपको 180 प्लस लेक्चर्स मिलेंगे, ठीक है, जिसमें जो आपके लाइव, जो आपका बैच चल रहा है लाइव, या आप बोल दीजिए ऑनलाइन या ऑफलाइन, उसमें 90 लेक्चर आपके पास, 50 एप्टीट्यूड के, 25 लॉजिकल के और 15 आपके पास है इंग्लिश के लेक्चर्स, ठीक है। प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने आपको जो एक्स्ट्रा मिल रहे हैं इस बैच के 90 लेक्चरों के अलावा आपको क्या मिल रहा है, प्रीवियस ईयर के बेटा पंद्रह लेक्चर्स मिल रहे हैं आपको, MCQ practice session fifty plus, live mentorship session आपको कितने मिल रहे हैं, थर्टी प्लस मिल रहे हैं। क्लियर? तो these are the lectures you are getting. What are the key features, इसको छोड़ के आपको क्या मिल रहा है? देखिए, जब पोर्टल पे आप जाके लेक्चर्स को देखोगे ना, उसके साथ एडिशनल फीचर्स क्या हैं, आपको वहां पे क्या मिलने वाला है। सबसे पहले वहां पे आपको एक पीडीएफ मिलेगी, सबसे पहली वो किसकी होगी, वो आपकी लेक्चर की पीडीएफ होगी। नंबर दो, नंबर दो पे क्या मिलेगा आपको, प्रैक्टिस क्वेश्चंस। नंबर तीन पे क्या मिलेगा, रिसोर्सेज। अब रिसोर्सेज वो थ्योरेटिकल पार्ट होता है या वो फॉर्मूला चार्ट होता है जो इस चैप्टर में यूज होने हैं, ठीक है। ये तीन चीजें आपको एक्स्ट्रा मिल रही हैं। और अगर मैं बात करूं, ये बैच बेसिकली तीन से पांच का है और लास्ट का जो थर्टी मिनट है ना हर लेक्चर के बाद आपका क्या रहने वाला है, डाउट सेशन। क्लियर? तो डाउट सेशन लेक्चर के साथ में ही है, चाहे उसी लेक्चर का पूछिए, उसी लेक्चर का तो चलो आप साथ में पूछ ही लेंगे, बट पिछला कोई लेक्चर हो या पिछला कोई सेशन हो उसका भी आप पूछ सकते हैं। क्लियर? सो प्लीज़ इस इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाइए ताकि इसका लाभ उठाया जा सके। देखिए, और कोई भी क्वेरी हो व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं nine five one triple seven one six and five one, इस नंबर पे आप इसको कॉल या मैसेज कर सकते हैं। डन। चलिए, तो जो नाउ नेक्स्ट है मेरे पास हमारा व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, तो उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सारी वीडियो, सारी पीडीएफ सब उसमें अपने आप अपलोडेड होती हैं। क्लियर? चलिए तो चलते हैं दो हज़ार सत्रह के पेपर के पहले क्वेश्चन की तरफ। चलिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में पहला क्वेश्चन क्या है, if there is a policy that one by third of the population of community has migrated every year from one place to some other place, what is the leftover population of the community after the sixth year if there is no further growth in the population during this period? UPSC CSAT 2017 पहला क्वेश्चन। चलिए देखो, सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। देखो, अगर वन बाय थर्ड की मैं बात करूं, वन बाय थर्ड में होता क्या है, ये मेरे पास ओरिजिनल पॉपुलेशन होगी और ये वन क्या होगा, ये माइग्रेटेड। इसका मतलब अगर मेरे पास ओरिजिनल फर्स्ट ईयर की मैं बात करूं पॉपुलेशन तीन थी, तो क्या फाइनल पॉपुलेशन जो रिमेनिंग होगी वो टू रहेगी, क्योंकि एक तो छोड़ के जा चुकी है। ये चीज क्लियर है? क्लियर है। क्या सेकंड ईयर में भी यही हुआ है?
क्या थर्ड ईयर में भी यही हुआ है? क्या फोर्थ ईयर में भी यही हुआ है? क्या फिफ्थ ईयर में भी ये हुआ है? और क्या आपके सिक्स्थ ईयर में भी ये हुआ है? इसका मतलब क्या होगा, three raise to power six था तो कितना बच गया, two raise to power six. ये क्लियर हुआ? इसका मतलब ये क्या हुआ, तीन की पावर छः, सेवन ट्वेंटी नाइन, और क्या ये आपके चौंसठ होते हैं, तो sixty four upon seven twenty nine. कहाँ पे option, option number C. Clear? छोटा सा क्वेश्चन था बट बहुत डेप्थ में था, क्योंकि जब आप ऐसे ऑप्शंस देखोगे ना तो कहीं ना कहीं दिमाग की घंटी बजती कि यार कुछ गलत तो नहीं हो रहा। डन। चलिए भाई, भाई लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। <coughs> इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, there are three pillars X Y and Z of different heights. The spiders A B and C. अभी तक देखो क्या पूछते थे, अभी तक बोलते थे भैया एक पोल है उस पर बंदर को चढ़ाना है या स्पाइडर को चढ़ाना है। अब इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया अलग, क्यों ये क्वेश्चन अलग था? अगर ये क्वेश्चन 2023 में पूछते तो कहते भैया बहुत मुश्किल क्वेश्चन है, सत्रह में पूछा सोल्यूशन आ गया बाहर तो आसान क्वेश्चन है, बस यही बात होती है। Three spiders A B and C starts to climb on these pillars simultaneously. In the in one chance A climbs on X by 6 centimeter <coughs> but slip down 1 centimeter. B climbs on Y by 7 centimeter but slips down 3 centimeter. C climbs on Z by 6.5 centimeter but slips down 2 centimeter. If each of them requires 40 chances to reach the top of the pillar, what is the height of the shortest pillar? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले एक बात सुनो, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। सपोज करो ये पिलर है, मेरी मकड़ी ने ऐसे चढ़ना शुरू किया, थोड़ा यहाँ व्हाइट में कर लें इसको ताकि ठीक है, थोड़ा नीचे। अच्छा मेरे को क्या करना है, मेरे को लास्ट जब में मकड़ी को चढ़ाना है, चाहे वो ए हो चाहे बी हो चाहे सी हो चाहे एक्स वाई जेड जो भी दिया हो। इसका मतलब लास्ट में जो डिस्टेंस कवर होगा ना, एक्स का 6, वाई का 7 और जेड का 6.5 होगा, बिकॉज लास्ट में तो चढ़ेंगे, अगर लास्ट में वो उतरेगी तो चढ़ेगी का भाई मकड़ी मेरी। देखो यह है X Y Z. In one chance A climb 6, इसका मतलब ए 6 पे चढ़ रहा है, 6 चढ़ेगा और बट स्लिप डाउन 1, तो अल्टीमेटली एक चांस में ए कितना चढ़ जाएगा, ये समझ के चलो। बी की बात करें भाई, बी क्लाइम्स 7 स्लिप्स 3, तो बी कितना चढ़ गया, 4।
सी की बात करें भाई 6.5 चढ़ेंगे और दो उतर जाएंगे तो कितना बचा, 4.5 अल्टीमेटली। अब यहां से गेम शुरू होती है। अब वो क्या कह रहा है देखो, if each of them requires 40 chances to reach the top, वो कह रहा है इनमें से हर एक के पास 40 चांसेस है टॉप पे पहुंचने के, तो कैसे पहुंचाएंगे देखो। अगर मैं देखो लास्ट की बात करूं, लास्ट चांस में मैंने बताया तीनों के तीनों ऊपर चढ़ जाएंगे, लास्ट चांस में कितना बचा, प्लस छह, इसके पहले कितने चांस बचे, 39, और उसमें कितना, 5। क्लियर होगी बात, समझ के चलिए इसको, what I am trying to say please, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहां पे कितना होगा, लास्ट में 7 चढ़ेंगे और ये कितना होगा, 39 इंटू ऑफ 4, क्लियर। यहां पे कितना होगा सी में, plus six point five and thirty nine into of four point five. ये मेरे पास अब कैलकुलेशन बचा बस, और क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। चलिए तो बेटा ये कितना बचा मेरे पास, देखो 195 प्लस 6 कितना होगा, उनतालीस गुना पाँच एक सौ पचानवे, एक सौ पचानवे प्लस छः, यानी पहले वाला जो पिलर है वो 201, उनतालीस गुना चार, देखो ये कितना हो गया, 163 हुआ, 72 into two is how much, 156 plus seven is, देखो ये कितना हुआ, 40 माइनस वन इंटू फोर पॉइंट फाइव, ठीक है जी, 45 इंटू फोर कितना हो गया, forty five into four, one eighty minus four point five plus six point five, so one eighty plus two कितना आ गया, वन एटी टू, सिंपल सी कैलकुलेशन। तो कौन सा हुआ भाई, भाई 163, वैसे आंसर तो मेरा ही गया था, तो 163 is the right answer of this question, please note करें। सेम चीज कैलकुलेशन आसानी से करोगे ना, हो जाएगा आपका। <coughs> चलिए, Gopal bought a cellphone and sold it to Ram at 10% profit. Then Ram wanted to sell back, uh, sell it back to Gopal at 10% loss. What is Gopal's position in the agreement? देखो सपोज करो गोपाल ने शुरू में 100 रुपए का खरीदा था, उसने राम को बेच दिया, 10% के प्रॉफिट में बिकेगा तो 110 का हो जाएगा।
110 का हो जाएगा। अब राम ने क्या किया भाई, राम 10% के लॉस पे बेच रहा है, तो इसका 10% कितना हुआ, माइनस ग्यारह, यानी कितना 99। गोपाल को 100 का मिला था, 99 का वापस मिल गया, तो क्या हो गया, गेन 1%। ऑप्शन नंबर आपका क्या आ गया इसका आंसर सी। नोट करें फटाफट। चलें जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आसान से क्वेश्चन है तो। <coughs> चलिए जी, ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी UPSC CSAT 2017 का आपको बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Suppose the average weight of 9% is 50 kg, the average weight of the first 5% is 45 kg, whereas the average weight of the last 5% is 55 kg, then the weight of the fifth person will be. देखो suppose the average weight of 9% is 50 kg, तो 9% का जो टोटल वेट है कितना हो गया, 450 किलोग्राम। ये समझो अगर एवरेज था, एवरेज मतलब एक का क्या है 50, तो 9 का कितना होगा बेटा 450, सिंपल सी बात। The average weight of first 5 person is 45। अब इसको तोड़ दिया गया दो पार्ट में, पहले 5 पर्सन का कितना है मेरे पास 45, यानी कितना होगा 225 KG. Whereas the average weight of last 5 person, ये लास्ट 5 पर्सन का कितना हो गया 5 इंटू फिफ्टी फाइव, यानी कितना हो गया 275 के जी। ये कितना हो गया बेटा 500 के जी। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से हम देखेंगे, एनालिसिस करेंगे, उसके बाद हम इसका आंसर निकाल लेंगे। देखो हुआ क्या, टोटल 9 पर्सन थे ऐसे, आ, मतलब 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9। उसने क्या बोला, उसने दो पार्ट में तोड़ा इसको। वो कहता है पहले 5 का अलग वेट बताया उसने, लास्ट के 5 का अलग बताया। इसका मतलब टोटल का वेट कितना है मेरे पास 450 होना चाहिए, बट अभी कितना आ रहा है अपने पास 500। क्यों? क्योंकि 5 वाला दो बार कनेक्टेड हो गया, एक पहले वाले में कंसीडर कर लिया स्टूडेंट्स हमने, एक लास्ट वाले केस में कंसीडर कर लिया, तो कितना आएगा आंसर 50 KG. Option number C is the right answer of this beautiful question. Clear? Note करें। चलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, पता है क्यों? क्योंकि शुरू में जब आया बच्चे बोला सर गलत है गलत है गलत है, मैंने कहा कहाँ गलत। देखो क्या दिया है, सबसे पहले समझो इस क्वेश्चन को कि क्यों ऐसा हुआ इस क्वेश्चन में। P is equal to forty percent of A plus sixty five percent of B। क्यों कितना दिया है 50% of A plus fifty percent of B. और दे दिया A is greater than B, P is greater than Q, Q greater than P, P is equal to Q, none of above can be included with the certainty. देखो मेरी बात सुनो, इसका आंसर था ऑप्शन नंबर डी, आंख बंद करके, क्योंकि जब तक मेरे पास क्वेश्चन में ए और बी की वैल्यू नहीं दी होगी, आई कांट इवन से कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ। अब रीजन क्या है इसका सुनो, होता क्या जब ए और बी की वैल्यू डिफाइन करेंगे ना, बेशक देखो उसने कहा A is greater than B, अगर सपोज करो मैंने बी को दस लिया और ए को मैंने ten point zero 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 one लिया, तो डेफिनेटली इस कंडीशन में भी ए ग्रेटर देन बी है, बट कहीं ना कहीं आंसर जितने ज्यादा वैल्यूज लोगे उतनी ज्यादा आपके पास पॉसिबिलिटी बढ़ती जाएगी। क्या पता ऐसा भी हो सकता है भैया कि गलत हो, ऐसा हो सकता है कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए, कुछ भी। जब तक बस याद रखो इस तरह क्वेश्चन में पी और क्यू का रिलेशन हम जब तक नहीं बता सकते जब तक ए और वैल्यू की कोई डिफाइंड वैल्यू नहीं होगी मेरे पास, ए और बी की डिफाइंड वैल्यू नहीं, बस इतना सा आंसर था इसका। तो none of this, none of the above, ठीक है। चलो चलो भाई बहुत अच्छा, next important again question, in a city 12% of household earn less than 30,000 year, 6% household earn more than 2 lakh per year, 22% household earn more than 1 lakh per year and 9990 households earn between 30,000 and 1 lakh per year. ठीक है, how many household can earn between 1 lakh and 2 lakh per year? अब इस क्वेश्चन को कैसे करोगे बताओ, सोच के देखिए, सोचो और इस क्वेश्चन को थोड़ा सा दिमाग लगाओ कैसे, how can we able to do this question, कैसे करेंगे भाई इस क्वेश्चन को बताइए, कैसे बताओगे आंसर? सबसे पहली टास्क क्या है मुझे ये बताना है कि भाई टोटल नंबर कितने हैं जो मेरे पास हाउस होल्ड्स हैं, बंदे हैं या अर्नर्स हैं। दूसरी बात मुझे ये बताना एक लाख और दो लाख के बीच कितने परसेंट आ रहे हैं, दो चीजें हैं। देखो उसने क्या बोला, देखो सबसे बड़ी बात टोटल मिला के मेरे पास सौ प्रतिशत हो गया, ये तो कंफर्म है आपको कि टोटल मिला के मेरे पास क्या होना चाहिए, सौ परसेंट होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है वो, देखो बारह percent household less than thirty thousand और लेस देन थर्टी थाउजेंड, तो बारह परसेंट है, थर्टी थाउजेंड से कम वाले कितने हैं, बारह परसेंट, ठीक है, ध्यान से। Six percent household earn more than two lakh per year, तो टू लाख प्लस कितने मेरे पास, छह percent. Twenty two household earn more than one lakh per year और वन लाख प्लस कितना हो गया, ट्वेंटी टू परसेंट। बेटा एक बात बताओ, अगर मैं ऐसा कहूं एक लाख से ज्यादा तो क्या दो लाख उसमें इंक्लूडेड है? क्योंकि मुझे इसे एक लाख की रेंज नहीं दी, उसने ये नहीं बोला कि एक लाख से कहां तक, तो मेरे को क्या पता चला यहां से, ये जो छह परसेंट है वो इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो मैं क्या कहूं कि एक लाख से दो लाख वाले कितने हुए, ये दो लाख से ज्यादा है, ये टोटल एक से दो जितना भी आगे जा रहा है तो कितना हुआ सोलह परसेंट। सबसे पहले तो ये टास्क थी वो मैंने निकाल ली, ठीक है। अब मेरे पास मुझे क्या निकालना है, अब मुझे निकालना है नाइन नाइनटी वाला, थर्टी थाउजेंड एंड वन लाख। देखो मेरी बात सुनो, बिटवीन थर्टी थाउजेंड टू वन लाख। देखो भाई सौ परसेंट है, सौ में से बारह वो हैं जो तीस हजार से कम है, इससे कम और उससे ज्यादा, और बाईस परसेंट वो है जो एक लाख से ज्यादा है। तो इसका मतलब कितना बचा, सौ माइनस ऑफ थर्टी फोर परसेंट, यानी कितना बचा मेरे पास सिक्सटी सिक्स परसेंट। और ये सिक्सटी सिक्स परसेंट क्या है जो तीस हजार और एक लाख के बीच में, जो एक्चुअली मुझे कितना दिया हुआ है नाइन नाइनटी। बस यहीं से मेरा आंसर निकल गया। ये चीज थी थोड़ी सी सोचने वाली जो मुझे सोचनी थी। तो आप क्या करोगे स्टूडेंट्स, क्या बोलोगे इसको कि सिक्सटी सिक्स परसेंट की वैल्यू कितनी है मेरे पास, नाइन नाइन्टी, एक परसेंट की वैल्यू कितनी हुई nine ninety by sixty six, ग्यारह नब्बे ग्यारह छः। अगर एक परसेंट की वैल्यू पंद्रह तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास, सौ परसेंट की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास पंद्रह सौ। अब मेरी बात सुनो भाई, क्या दिया है, अब मुझसे क्या पूछ रहे हैं, एक से दो, सोलह परसेंट यानी सिक्सटीन परसेंट ऑफ पंद्रह सौ। आंसर कितना आ गया, ऑप्शन नंबर दो सौ पचास। क्लियर। तो ऐसा क्वेश्चन करने से पहले थोड़ा सोचो कि क्या उस क्वेश्चन में इतना ज्यादा मुझे सोचने की जरूरत है। इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन भले थी बट थोड़ा सा सोचना पड़ा था छह और बाईस के बारे में कि क्या चीज है। बस अगर ये समझ आ गई थी तो क्वेश्चन भी हो जाता अपना। चलिए भाई next question, there are thirteen two digit consecutive odd numbers. If thirty nine is the mean of first five such numbers then what is the mean of all the thirty numbers? Important. अब जो बच्चा एक्स वाई से करेगा गई। देखो पहले पांच नंबर लो, एक दो तीन चार पांच, इनका एवरेज कितना है मेरे पास, इनका एवरेज कितना है मेरे पास थर्टी नाइन। अच्छे से सॉल्व करके दिखाऊंगा ताकि माइंड में बैठ जाएगा। देखो पांच है, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह नंबर होगा टोटल। इनका एवरेज कितना होगा, देखो अगर मैं बात करूं, नहीं मेरे पास इससे छोटा नंबर कितना होगा थर्टी सेवन, फिर कितना होगा थर्टी फाइव, फिर कितना होगा forty one, forty three, Forty five forty seven ये होगी एवरेज। नेक्स्ट कितना, forty nine, fifty one, fifty three, fifty five, fifty seven और फिफ्टी नाइन। क्लियर? ये मेरे पास नंबर्स का बन गया सीरीज। चेक करो forty three, forty five, seven, nine, one, three, five. तो आपकी एवरेज क्या होगी, first number plus last number, यानी कितना, fifty nine plus thirty five divided by two, यानी कितना हो गया आठ, नाइन्टी फोर बाई टू कितना हो गया आपका फोर्टी सेवन, ऑप्शन नंबर है। अब मैं आपसे सिर्फ इतने से बात पूछूंगा क्या सारे नंबर लिखने जरूरी थे मेरे पास? कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का मतलब क्या, लगातार ऑड नंबर्स। जब मुझे ये नंबर मिल गया ना, उसके बाद तो मुझे कुछ नहीं करना। देखो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह गैप है। एक गैप की वैल्यू कितने, दो, तो इसका मतलब चौबीस और जोड़ दो इसमें, आपका लास्ट का नंबर आ जाएगा और यहीं से आपका आंसर आ जाएगा। या आप क्या कर सकते थे, ये भी निकालने की जरूरत नहीं थी। मैंने जो एरो लगाया ना, ये वही दिखाने के लिए लगाया। एक्चुअली में जो तेरह नंबर है ना, उनका सेवंथ नंबर यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी फोर्टी सेवंथ क्या होगा इनकी एवरेज। मैंने दोनों तरीके बता दिए कि फर्स्ट और लास्ट नंबर वाला भी और ये भी रीजन आपको थोड़ा सा समझ आए, थोड़ी चीजें खुलनी शुरू हो आपके लिए। क्लियर? तो फोर्टी सेवन सही है, क्योंकि अगर ये चीज़ आपको नहीं पता थी फर्स्ट और लास्ट बाय टू आपका एवरेज देता है, तो ये चीज़ पता होनी चाहिए कि मिडिल नंबर आपकी एवरेज होता है। Clear? Six boys A B C D E and F play a game of card. Each has a pack of ten cards. F borrow two cards from A and give away five to C, who in return who आए सी के लिए gives three to B while B gives six to D, who passes on one to E. Then the number of card possessed by D and E is equal to number of card possessed by A B C, B C F, A B F and A C F. चलिए भाई देखें जरा क्वेश्चन को। देखें सबसे पहले सबको दस दस कार्ड दो। ए तो दस कार्ड है, बी के पास दस कार्ड है, सी के पास दस कार्ड है, डी के पास दस कार्ड है और ई के पास दस कार्ड है और एफ के पास भी दस कार्ड है। ठीक है, ऐसे ऐसे है। अब वो क्या कह रहा है, six boys each has track of ten card, F borrow two card from A. देखो एफ ने क्या किया, एफ को दो कार्ड ए से मिल गए। अगर ए ने अपने दो कार्ड इसको दे दिए तो ए के पास से दो कम हो गए। ये बात बच्चों ने गलत करी, उन्होंने एफ को तो दो कार्ड दे दिए बट ए के दो कार्ड मिस नहीं किए। भाई वो कहां से आएंगे, वो ए देगा जब भी तो आएंगे। ठीक है जी।
And gives away five to C. एक मिनट रुकिए। F borrows two cards from A and gives away five card to C, मतलब यहां से माइनस पांच और यहां पे प्लस पांच। Who in turn gives three card to B, minus three plus three, while B gives six to D, minus six plus six. Who passes one to E, minus one plus one. Then the number of card possessed by D. देखो ये कितना आ गया, ए आठ आ गया, बी कितना आ गया, सात आ गया, ये कितना हो गया भाई बारह, ये कितना हो गया पंद्रह, ये हो गया ग्यारह, और ये कितना हो गया बारह माइनस सात पाँच सात। चलिए नोट कीजिए फटाफट जरा, कितना कितना हो गया, आठ सात बारह पंद्रह ग्यारह एंड सात। ठीक है, अब क्या कह रहा है वो, और then the card possessed by D and E, D और ई के पास कितने हैं, पंद्रह प्लस ग्यारह कितने होंगे, छब्बीस है इनके पास। अब ऑप्शन में सिर्फ ये देखो छब्बीस कहाँ पे आ रहा है मेरे पास, ए बी सी का छब्बीस है, आठ सात पंद्रह नहीं है, बी सी एफ बिल्कुल जी बी सी एफ है, तो option number B is the right answer of this brilliant question. Clear? So ये एक शानदार सेशन था जो हमने अभी खत्म की। तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और सारे के सारे जो भी आपको लिंक चाहिए वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, चाहे फुल कोर्स का हो, ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी इसका स्टार्ट ही हुआ है, या वो माइक्रो कोर्सेज का हो। ओहो माइक्रो कोर्सेज वो तो बताया नहीं अभी तक, वो कैसे रह सकता है। चलिए बात करते हैं माइक्रो कोर्स की। देखिए माइक्रो कोर्स abhimanu IAS का एक ऐसा लॉन्चिंग है, ऐसी मतलब बच्चों के लिए फैसिलिटी है कि जिसने ऑलरेडी किया हुआ है या कोई पर्टिकुलर टॉपिक करना चाह रहा है या चाह रहे हैं बच्चे, तो सिर्फ वो वही टॉपिक लीजिए। कैसे अवेल कर सकते हैं, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, रेस्ट में बताता हूँ आपको। ना समझ आए तो मैंने अपना नंबर इसमें दिया हुआ है, आप उस पर भी कॉल कर सकते हैं। <coughs> चलिए abhipedia choose exam civil service CSAT, चलिए ऑल सब्सक्रिप्शन, और देखिए व्हाट्सएप का यहाँ पे भी लिंक दिया हुआ, यहाँ से भी आप ले सकते हो, दैट इज माइक्रोवर्स। देखिए सिविल सर्विस सीजेट, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर डाल के रजिस्टर कर सकते हैं, सो that अगर कोई प्रॉब्लम आए तो हम आपसे बात कर सकें। देखिए जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात है स्टूडेंट्स, अगर जैसे आप पूरा बंडल लेंगे थ्री थ्री सिक्स नाइन के, आप नहीं परचेज करना चाह रहे, अगर आप जैसे नंबर सिस्टम दस लेक्चर्स थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज़ का नो वेब नोट्स है और चार सौ इक्कीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, यानी तकरीबन तकरीबन बीस से पच्चीस परसेंट जो आपका है ना पेपर, बीस से पच्चीस परसेंट पेपर आज के टाइम में आपका आपका नंबर सिस्टम से आ रहा है। तो क्यों ना इसे किया जाए और अपने वन फोर्थ मार्क्स को पहले एक्वायर कर लिया जाए। आप अच्छा आंसर कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट है सिंप्लीफिकेशन। जैसे सिंप्लीफिकेशन है वन वन फोर का है, वन हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़ का है, चार लेक्चर एक वेब नोट्स और एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। यहाँ पर नंबर क्वेश्चन देखो फोर ट्वेंटी वन, इन फोर ट्वेंटी वन क्वेश्चन को स्टूडेंट टेस्ट के तौर पे भी दे सकते हैं, ठीक है, टेस्ट के तौर पे भी इसको आप दे सकते हैं, ठीक है। वो जब आप लेंगे तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा। इसी तरीके से टाइम एंड डिस्टेंस एवरेज सारे माइक्रो कोर्सेज आप देख सकते हैं। यही नहीं क्वांट का है या एप्टीट्यूड मैथ एंड मेंटल एबिलिटी का है। देखिए यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग पूरा है टू सिक्स फोर सिक्स का, जो पजल टेस्ट है टू फोर्टी फाइव का, रैंकिंग एंड ऑर्डर वन थर्टी का, स्टेटमेंट कंक्लूजन है फोर्टी टू का, डायरेक्शन सेंस है वन वन सेवन, सिलोजिज्म एक सौ पचास, क्यूब एंड आई एटी सिक्स। तो ये सारे हैं। और इसी तरीके से आपके पास बाकी सब दिए हुए हैं, आप सारे देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कशन भी है कुछ इसके अंदर इंपॉर्टेंट, ठीक है। छः मिनट का ट्रायल है, आप छः मिनट का ट्रायल भी लेकर देख सकते हैं, पसंद आए तो लीजिए, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट है मेरे पास पूरा बंडल है चार सौ तेरह, इंग्लिश का कॉम्प्रिहेंशन थ्री फोर्टी नाइन का, अच्छे से बताया गया बहुत डिटेल में, जिसके सारे क्वेश्चन आते हैं, word building and antonym synonym सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी थ्री का। तो प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके आने वाले एग्जाम के लिए, प्लीज़ अवेल कीजिए। और व्हाट्सएप ग्रुप नया जो बैच है उसका लिंक और माइक्रो कोर्सेज का तीनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। Thank you, please like share and subscribe the channel.